Hello friends, welcome welcome to my channel. बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल AR SQUAD के tricks and cheat codes के 815th episode में, और उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। स्टूडेंट्स, JEE Main 2024 का एग्जाम आपके सामने है और अगर आपको यहाँ पर टेंशन हो रही है कि किस तरीके से आप JEE Main 2024 को क्रैक करोगे, बहुत सारे बच्चों का जो स्कोर है वो 60, 70, 80, 90, 100 इस रेंज में अटका पड़ा होता है। उनको लाना है 98 परसेंटाइल, 99 परसेंटाइल, 160, 170, 180 इस रेंज में लेकर के अपने स्कोर को जाना है, लेकिन उनको समझ में नहीं आता कि कम टाइम में ये चीज को किस तरीके से अचीव कर सकते हैं। तो यार आपको टेंशन लेने की यहाँ पर कोई जरूरत नहीं है। आप एनरोल करो JEE Main 2024 के Exclusive Tricks Course में, जो कि मेरा Exclusive Tricks Course है, जिसको हजारों स्टूडेंट जो एनरोल करते हैं और अपने स्कोर को JEE Main के अंदर में बूस्ट करते हैं। 2024 के लिए एक्सक्लूसिव ब्रांड न्यू कोर्स है पूरा का पूरा, जिसके अंदर में आप साइंटिफिक स्टडी टेक्निक सीखोगे, लॉजिक बेस्ड कैलकुलेशन सीखोगे, किस तरीके से आपको अपने स्कोर को बढ़ाना है कम टाइम में, सारे के सारे आप tricks and cheat code सीखोगे, एग्जाम टाइम सिनेरियो में आपको कैसे ऑप्शन एलिमिनेशन करना है, इंटेलिजेंट गेसिंग करना है, कैसे जुगाड़ तुक्का ट्रिक्स आपको लगा करके जो है इस स्ट्रक्चर्ड कोर्स से आप ये मैनेज कर पाओगे कि आपका स्कोर जो है, अगर आपका 80 100 इस रेंज में स्कोर अटका है तो वहां से आप 170, 180, 200 इस रेंज में जो है जाने लगोगे। काफी एक एक्सक्लूसिव प्रीमियम लेवल का एक कोर्स है। इसको एनरोल करने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जाकर के आप पेमेंट प्रोसेस को कंप्लीट करो, आपको डिजिटली जो है वो कोर्स मिल जाएगा। एंड अगर आपको कोई क्वेरी होता है तो आप हमारे, अ, टीम को व्हाट्सअप कर सकते हो, व्हाट्सअप लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, हमारी टीम को व्हाट्सअप करो, अपने क्वेरीज को रिजॉल्व करो और उसके बाद में आप इस कोर्स के अंदर में एनरोल करो। इस कोर्स की एक्सेस आपके पास में सेकंड अटेम्प्ट तक रहेगी, जो कि JEE Main 2024 में दो अटेम्प्ट होंगे, तो दोनों अटेम्प्ट के लिए कोर्स जो आपके लिए वैलिड है। All the very best. तो देखो यार, यहाँ पे मैंने आपके सामने क्वेश्चंस लिया है दोबारा से काइनेमेटिक्स चैप्टर से। पिछला एपिसोड जो था 814, उसमें मैंने काइनेमेटिक्स के क्वेश्चंस लिए थे। ये हमारा एपिसोड नंबर है 815, ठीक है। प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। लाइन से हमारे पास में जो है सीरीज चल रही है, आपको फॉलो करना है। अभी फिलहाल JEE Main 2024 के लिए वीडियोस बन रहा है। ये जो दोनों क्वेश्चन है 2023 में आया था और ये जो दोनों क्वेश्चन है 2022 में आया था काइनेमेटिक्स से। चारों जो क्वेश्चंस है वो एक्सेलरेशन वगैरह से रिलेटेड है हमारे पास में, acceleration due to gravity and all those things. तो मैं आप लोग को यहाँ पर शॉर्टकट टेक्निक सिखाऊंगा किस तरीके से आप लोग क्विकली जो है इस टाइप के क्वेश्चंस को उड़ा सकते हो, जुगाड़ लगा के किस तरीके से ट्रिक्स लगा सकते हो, जो कि आपको एग्जाम में हेल्प करने वाले हैं। फर्स्ट क्वेश्चन अगर आप देखो, a ball is thrown vertically upward with an initial velocity of 150 meter per second. The ratio of velocity after 3 second and 5 second is इतना, ठीक है। The value of x is, देखो सिंपल सा बात है, आपको पहले ये समझने की जरूरत है कि जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता है g, उसकी वैल्यू कितनी होती है 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अब आपको पता है एक्सेलरेशन का मतलब क्या है, change in velocity, change in velocity with respect to time, right, है ना, change in velocity with respect to time. तो इसका मतलब क्या हो रहा है, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का मतलब पता है क्या है, 10 मीटर पर सेकंड पर सेकंड, मतलब कि हर एक सेकंड में 10 मीटर पर सेकंड से स्पीड जो है वो चेंज हो रहा है हमारे पास में। इस लॉजिक को आप समझो तो आप फील करना, अगर कोई बॉडी नीचे जा रही होती है उसकी स्पीड अगर x है तो एक सेकंड बाद उसकी स्पीड x प्लस टेन होगी और एक सेकंड बाद उसकी स्पीड x प्लस ट्वेंटी होगी। समझ में आ रहा है? After one second, after two second. और अगर कोई बॉडी ऊपर जा रहा है उसकी स्पीड y है तो एक सेकंड बाद उसकी स्पीड y माइनस टेन होगी और दो सेकंड बाद उसकी स्पीड y माइनस ट्वेंटी होगी। क्या आपको ये लॉजिक समझ में आया? Change in velocity per second, ठीक है। अब आप देखो, अब शॉर्टकट से फट से कैसे सॉल्व करना है बिना इक्वेशन लगाए। इनिशियल स्पीड था डेढ़ सौ, ठीक है, इनिशियल स्पीड कितना था? डेढ़ सौ। तीन सेकंड बाद क्या हो जाएगा? एक सौ बीस हो जाएगा, तो दिस इज व्हाट वन ट्वेंटी। और पांच सेकंड बाद कितना हो जाएगा? सौ हो जाएगा, दिस इज व्हाट हंड्रेड। क्लियर है? अब जो रेशियो आएगा इसका वो क्या आएगा? वन ट्वेंटी बाई हंड्रेड, सिंपल हो गया ट्वेल्व बाई टेन, सिंपल हो गया सिक्स बटा पाँच। तो ये जो हो गया हमारे पास में एक्स की वैल्यू फाइव हो गई यहाँ से, फाइव प्लस वन बाई फाइव। तो answer is what? Answer is five. तो ये जुगाड़ समझो आप, शॉर्टकट समझो सॉल्व करने का। आप लोग क्या इक्वेशन लगाने बैठ जाते हो, सिंपल समझो, ऊपर गया तो दस दस से स्पीड कम होगी, नीचे आया तो दस दस से स्पीड बढ़ेगी अगर जी की वैल्यू टेन है तो, राइट। अरे सेकंड क्वेश्चन देखो, कह रहा particle starts with an initial velocity of ten along x and accelerates uniformly at the rate of two. The time taken by the particle to reach the velocity of sixty. Simple है, ओरल क्वेश्चन है ना, इक्वेशन लगाने का जरूरत ही नहीं है। पहले दस पे था, बाद में साठ पे पहुंचेगा, कितना बढ़ा? पचास, पचास बढ़ा। हर एक सेकंड में कितना बढ़ रहा है? दो, तो पच्चीस सेकंड में पचास बढ़ेगा, तो आंसर कितना हो जाएगा? पच्चीस हो जाएगा। इतना सिंपल क्वेश्चन है यार, इतने सिंपल क्वेश्चंस JEE Main के अंदर में आते हैं जिनको आप ओरली उड़ा सकते हो। कैलकुलेशन के बस ट्रिक मैं आपको समझा रहा हूँ फट से कैसे करना है आपको। एक्सेलरेशन का मतलब समझो, हर एक सेकंड में जो चेंज इन स्पीड हो रही है वही एक्सेलरेशन है। अगर कम हो रहा है तो नेगेटिव में आएगा एक्सेलरेशन, डिसेलरेशन बोलते हैं, बढ़ेगा तो एक्सेलरेशन बोलते हैं, राइट। अब जैसे इस क्वेश्चन को देखो, यहाँ पर जुगाड़ से मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आपको क्वेश्चंस को उड़ाना रहता है। आप क्वेश्चन देखो, juggler throws the ball vertically upward with the same initial velocity in air, ठीक है। <clears throat> जगलर होते हैं ना सर्कस वर्कस में बॉल फेंकते हैं back to back. When the first ball reaches the highest position he throws the next ball. मतलब कि पहला बॉल उसने हाथ से छोड़ा, जब वो टॉप में पहुंचेगा ना तो वो दूसरा बॉल उस टाइम पे फेंकेगा, ठीक है। Assuming the juggler throws n balls per second, maximum height the balls can reach is. यहाँ पर क्या आप एक्चुअल तरीके से इक्वेशन वगैरह लगा के सॉल्व करते हो, मैं आपको जुगाड़ समझाता हूँ कैसे आपको करना है। आप क्या कर लो, लेट कर लो, लेट आप ये लेट कर लो <clears throat> कि juggler throws only one ball per second, let n equal to one. Juggler throws n balls per second है ना, मैं कहता हूं let juggler throw one ball per second. समझ में आ रहा है? एन इक्वल टू वन का मतलब क्या हो गया, जगलर एक ही बॉल फेंक रहा है एक सेकंड में। इसका मतलब क्या है, पहला बॉल जब वो फेंका वो टॉप तक पहुंचेगा तब वो दूसरा बॉल फेंकेगा। इसका मतलब उसको टॉप तक पहुंचने में वन सेकंड लग रहा है, क्योंकि वो एक सेकंड में एक ही बॉल फेंक पा रहा है। तो इसका मतलब उसको टॉप तक पहुंचने में वन सेकंड लग रहा है, और टॉप तक पहुंचने में उसको वन सेकंड अगर लग रहा है ठीक है। <clears throat> तो आप ये देखो, ठीक है, मैं इसकी आ, आ, मैं ये कर लेता हूँ, इसकी जो स्पीड है ना उसको भी मैं कुछ आ, फिक्स कर लेता हूँ, ठीक है, या फिर या फिर या फिर मैक्सिमम हाइट रीच। अच्छा हाँ समझो, एक सेकंड में वो टॉप तक पहुंच रहा है, एक सेकंड में टॉप तक पहुंच रहा है, तो हमारे पास में आप ये निकाल सकते हो, जैसे कि आ, <clears throat> ये जो इक्वेशन होता है ना, s equals to V T minus half A T square, एक तो होता है s equals to U T plus half A T square और एक होता है s equals to V T minus half A T square. तो वी टी में वी फाइनल वेलोसिटी होता है, राइट। ये बेसिकली वही है, s equals to U T plus half A T square, इसमें v equal to U plus A T से सब्सटीट्यूशन डालोगे तो ये आपका आ जाएगा s equals to V T minus half A T square. तो एस की वैल्यू कितनी है, s equals to V T तो जीरो हो गया, फाइनल वेलोसिटी टॉप में जाएगा तो जीरो हो जाएगा, और माइनस हाफ ए टी स्क्वायर में आएगा minus half into acceleration is minus ten, so minus half into minus ten into time तो वन ही है, तो ये आ गया मेरे पास में पांच मीटर। तो एस कितना आया, फाइव आया, राइट। अब आप ऑप्शंस में भी सेम सब्सटीट्यूशन डालो, ऑप्शंस में भी अगर आप सेम सब्सटीट्यूशन डालोगे तो ये आएगा जी बाई टू एन, तो ये आ गया फाइव, जी बाई एन ये आ गया टेन, टू जी एन ये आ गया ट्वेंटी, और g by two n square ये आ गया फाइव। तो अब ऑप्शन बी और सी तो वैसे ही एलिमिनेट हो गए ना, आपका ए और डी में से आपको तुक्का लगाना है, क्लियर है। अब अगर आप थोड़ा सा और शातिर बनना चाहो तो आप क्या कर सकते हो, लेट कर सकते हो, let let n equals to two. अब आप क्या कह रहे हो, आप कह रहे हो कि बेटा एक सेकंड में वो दो बॉल फेंक रहा है, एक सेकंड में वो दो बॉल फेंक रहा है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है एक सेकंड में दो बॉल फेंक रहा है, मतलब ये है कि एक बॉल को ऊपर पहुंचने में, टॉप में पहुंचने में आधा सेकंड लग रहा है, क्योंकि वो एक सेकंड में दो बॉल फेंक पा रहा है। समझ गए आप बात को? तो इसका मतलब इसको टॉप में पहुंचने में, मतलब ये टॉप में पहुंचा आधा सेकंड में, फिर वो दूसरा फेंका, फिर दूसरा टॉप में पहुंचा आधा सेकंड में, तो एक सेकंड पूरा हो गया, फिर वो तीसरा फेंका, ठीक है। तो टॉप में पहुंचने में आधा सेकंड लग रहा है। फिर से यहां से आप S equals to V T minus half A T square कर सकते हो। वी टी की value again zero minus half into minus ten will be five into time का स्क्वायर इस बार होगा हाफ का स्क्वायर, क्योंकि आधा सेकंड लग रहा है, तो वन फोर्थ ही हो जाएगा फाइव बाई फोर। समझ गए? तो अब आपको क्या करना है, वापस से ऑप्शन ए और डी में खाली चेक करो, क्योंकि आपने बी और सी को वैसे ही एलिमिनेट कर दिया है। ए और डी में आप चेक करो, एन की वैल्यू टू रखो इस बार, तो एन की वैल्यू अगर आप टू रखते हो तो जी अपॉन टू एन मतलब कि टेन अपॉन फोर आ रहा है ऑप्शन ए में, और यहां पर आ रहा है आपका टेन अपॉन एट, ठीक है ना, एन की वैल्यू टू रखने पे आ रहा है, तो ten upon four is two point something, ten upon eight is five by four, जो कि यहां पर हमारे पास में डिस्टेंस आया। इसका मतलब the actual answer is D.
The actual answer is D. जुगाड़ से सॉल्व करना सीखो। एन की वैल्यू हमने लेट कर लिया, इसको कहते हैं अजम्पशन मेथड, इसको कहते हैं अजम्पशन, अजम्पशन मेथड। हमने एन की वैल्यू ही अज्यूम करके इस क्वेश्चन को उड़ा दिया, ठीक है ना। हम डायरेक्ट एन की वैल्यू 2 भी ले सकते थे तो एक ही बार में आंसर आ जाता, बट सिखा रहा हूं मैं आपको कैसे करना होता है। <coughs> अच्छा लास्ट क्वेश्चन आप देखो, लास्ट क्वेश्चन में क्या दे रहा है, ball is released from a height h, if t1 and t2 be the time required to complete first half and second half of the distance respectively, then choose the correct relation between t1 and t2. Obvious सी बात है, किसी हाइट h से अगर मैं फेंकूंगा, ठीक है, ये h by two है, ये h by two है, तो पहला जो हाफ है उसमें अगर टाइम टी वन लग रहा है, दूसरा हाफ में जो टाइम टी टू है, ऑब्वियस सी बात है T one has to be greater than T two, क्योंकि शुरू में जो स्पीड होती है वो कम होती है, आगे जाते जाते जब वो गिर रहा है ना, गिर रहा है ना, क्योंकि धरती का प्रकोप भी तो है जी, तो उसकी स्पीड बढ़ रही है, तो स्पीड बढ़ रही है तो लास्ट में जो सेम डिस्टेंस कवर करेगा वो कम टाइम में करेगा कंपेयर टू जो इनिशियल फर्स्ट हाफ में जो डिस्टेंस कवर कर रहा है उसमें जितना टाइम लग रहा है। So T one has to be greater than T two. अब आपको पता है रूट टू की वैल्यू 1.4 होती है, सो इसको मैं बोल सकता हूँ ना T one equals to one point four T two, so this is T one greater than T two, option A can be correct, option A can be correct. यहां अगर आप देखोगे T one is equals to zero point four times T two आ रहा है, root two is one point four, one point four minus one, sorry one point four minus one, हाँ zero point four times T two आ रहा है। तो यहां से क्लियरली समझ आ रहा है T one is less than T two, तो ये ऑप्शन इनकरेक्ट हो गया, ऑप्शन बी। फिर आप यहां पर देखोगे ऑप्शन सी में, सो यहां पर दिख रहा है T two is two point four times T one, तो यहां पर भी हम देखो क्या समझ में आ रहा है कि T one is T two upon two point four, मतलब कि T one is less than T two, right. तो ऑप्शन सी भी नहीं होगा। और ऑप्शन डी अगर आप देखो तो T two is equals to zero point four times T one, तो यहां पर आपको दिख रहा है कि टी वन इज व्हाट, इसको इधर लेके जाएंगे तो टेन अपॉन फाइव फोर आ जाएगा, two point something times, so T one greater ही आ रहा है टी टू से, ठीक है। तो ऑप्शन ए और डी में से आपको तुक्का लगाना है। दो ऑप्शन हमने यहाँ पर जो है श्योर शॉट एलिमिनेट कर लिए। अब अगर आपको थोड़ा सा और एग्जैक्ट देखना है <coughs> तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, इक्वेशन से फिर वो तो एक्चुअल तरीका जो होगा उससे आप सॉल्व कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, आ, जैसे हम क्या करेंगे, <clears throat> जैसे हम क्या करेंगे, आ, आ, H by two equals to आप कर सकते हो हाफ इंटू जी, मतलब कि हाफ इंटू जी को मैं सीधा 5 ही ले लेता हूँ, ठीक है, फाइव टी वन स्क्वायर, ठीक है। और पूरा, पूरा डिस्टेंस कितना है, एच है, तो H equals to five into total time का स्क्वायर, मतलब, अ, T one plus T two का स्क्वायर हो गया बेसिकली, है ना, T one plus T two का स्क्वायर हो गया बेसिकली, क्लियर है। ये इस तरीके से हमारे पास में हो गया, ठीक है, ये इस तरीके से हमारे पास में हो गया। आ, आ, या फिर मैं इसको एक बार टी स्क्वायर ही बोल देता हूँ, फाइव टी स्क्वायर, क्लियर। तो यहां से मेरा जो टोटल टाइम है वो कितना आएगा, total time is H upon five का रूट, क्लियर। और यहां से जो मेरा टी वन आया है वो कितना आया है, आ, या फिर मैं ऐसा भी कुछ कर सकता हूँ, नहीं नहीं रुको, ये जो इक्वेशन था मेरा वो क्या था, h equals to five T one plus T two का होल स्क्वायर था ना, मैं बाई टू कर देता हूँ और मैं दोनों इक्वेशन को डिवाइड कर देता हूँ। This is my equation one and this is my equation two, मैं दोनों को डिवाइड करके इक्वेट कर देता हूँ, तो यहाँ से भी आ जाएगा H by two H by two है, तो five T one square equals to five T one plus T two का स्क्वायर। यहाँ से भी आप एक रिलेशनशिप देख सकते हो, फाइव से फाइव कट जाएगा तो यहाँ से आ जाएगा T one square equals to, यहाँ से आएगा T one square plus T two square plus two T one T two, T one square T one square cut जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से भी आप कुछ सॉल्व वगैरह करके देख सकते हो क्या, ठीक है, T two square plus two T one T two, यहाँ से भी आप कुछ देख सकते हो क्या, T one square T one square plus two T one T two, आ, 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 नहीं उतना समझ में तो नहीं आ रहा है, उतना समझ में तो यहाँ से नहीं आ रहा इक्वेशन कैसे सॉल्व होगा, बट, बट एक और जुगाड़ हम यहाँ पर ये देख सकते हैं कि आप ऐसा करो, <coughs> आप ऐसा कर लो, एक केस ही ले लो, ठीक है, आप एक केस ले लो और आप ये देख लो कि भैया सौ मीटर की हाइट ले लो आप, आप देख लो पचास मीटर कितने देर में कवर करेगा, पचास मीटर कितने देर में कवर करेगा, आप दोनों को जो है सॉल्व कर सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, S equals to U T plus half A T square से कर सकते हो। तो fifty equals to five into T one square, तो यहाँ से आपने टी वन स्क्वायर निकाल लिया ten, T one square is ten. और आप क्या कर सकते हो, हंड्रेड इज इक्वल्स टू आप कर सकते हो फाइव इंटू टी स्क्वायर, तो यहाँ से आपका आ गया टी स्क्वायर कितना आ गया ट्वेंटी, ठीक है ना। तो अब आप देख लो कि T one square is ten, so T one is root ten and T is root twenty, so T two is what, T two is T minus T one, root twenty minus root ten. तो अब आपके पास में टी वन की भी वैल्यू है, टी टू की वैल्यू आप कंपेयर कर सकते हो। सो टी वन कितना है हमारे पास में रूट टेन और टी टू हमारे पास में कितना है root twenty minus root ten, root twenty minus root ten. Approximately आप देख लो रूट टेन की वैल्यू होती है थ्री पॉइंट समथिंग, रूट ट्वेंटी हमारे पास में हो जाएगा फोर पॉइंट समथिंग और ये हमारे पास में कितना हो जाएगा, ये हमारे पास में हो जाएगा थ्री पॉइंट समथिंग। सो ये हमारे पास में वन पॉइंट समथिंग, ये हमारे पास में three point something. So T one जो है वो अप्रोक्सीमेटली क्या है, थ्री टाइम्स ऐसा कुछ दिख रहा है मेरे को, ठीक है, three times two three times के आसपास मेरे को दिख रहा है टी वन। यहाँ पर आप देखोगे तो वन पॉइंट फोर टाइम्स है, बट यहाँ पर आप देखोगे तो थ्री टाइम्स के आसपास है, क्योंकि जब आप इसको यहाँ लेके जाओगे तो T two by zero point four आ जाएगा, टेन अपॉन जीरो पॉइंट फोर आ जाएगा, तो that will be, uh, two point five something, ठीक है ना। फील आ रहा है ना आपको यहाँ पे? कुछ नहीं किया मैंने, एक नॉर्मल केस ले लिया, आप यहाँ से भी कर सकते थे, हम स्टक हो गए। पचास के लिए देखा हमने टी वन रूट टेन आया, टोटल के लिए देखा सौ के लिए हमने देखा तो रूट ट्वेंटी आया, तो टोटल टाइम में से टी वन हटाया, root twenty minus root ten तो टी टू आया। अप्रॉक्स कैलकुलेशन किया, ये फोर पॉइंट समथिंग है, थ्री पॉइंट समथिंग है, तो one point something, root ten is three point something, तो ये अप्रोक्सीमेटली दो तीन गुना आएगा, ठीक है ना, टी वन की value compare to T two, तो वो हमको यहाँ पर ऑप्शन डी में दिख रहा है, तो आप ऑप्शन डी को यहाँ पर जो है मार्क कर सकते हो, ठीक है। सो कैसे भी आप करो यार, बस जुगाड़ लगा के आपका आंसर आना चाहिए। अगर एक्चुअल तरीके से आपका नहीं आ रहा इक्वेशन वगैरह सॉल्व करने में, जैसे मैं यहाँ पे अटका, मैंने यहाँ पे वैल्यूज लेकर के कर लिया, यहाँ पर हमने एन की वैल्यूज लेकर के कर लिया, कैसे भी करके आपको जो यहाँ पर क्वेश्चन को सॉल्व करना आना चाहिए और क्विकली कैलकुलेशंस करना एग्जाम में आना चाहिए, जिससे कि आप जो है एक्स्ट्रा अपना टाइम सेव करोगे और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस जो एग्जाम के अंदर में कर पाओगे, ठीक है ना यार। चलो बाकी तो बस यही बात है। तो यार आई होप आपको ये tricks and cheat codes की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना और शेयर करना मत भूलना बाकी सारे फ्रेंड्स के साथ में, ताकि वो भी इस प्लेटफॉर्म पर मजा उठा सके। बाकी तो बस बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ इस वीडियो में जुड़ने के लिए, बने रहिए यार।